C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थै कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक फिराख गोरकपुरी तारुफ शायर फिराख गोरकपुरी पैदाईश 1896 वफात 1982 रगोपती सहाई फिराख गोरकपुर उत्तर प्रदेश में पैदा हुए घर में शेरोशायरी का चर्चा आम था उनके वालिद मुन्शी गोरक प्रशाद इबरत भी मशहूर शायर थे फिराख ने तालीम इलहबाद में हासल की और अर्दू और फार्सी के अलावा अंग्रेजी में भी आला लियाकत हासल की बाद में इंडियन नाशनल कॉंग्रिस में शामिल हो गए कुछ मुद्द तक जवाहरलाल नहरू के साथ काम किया जेल भी गए अंग्रेजी में एम्मे करने के बाद अलहबाद यूनिवरस्टी में अंग्रेजी के उस्ताद हो गए यहीं से 1969 में रिटायर हुए फिराख गुरकपुरी के कलाम के कई मजमुवे शाया हुए उन में रूह काइनात, रम्जो किनायात, घजलिस्तान, शबनमिस्तान और गुले नगमा खासतोर पर काबले जिक्र है उनकी रुबाईयों का मजमुवा रूप भी बहुत मशहूर है उर्दू में तासुराती तनकीद के अलमबरदारों में फिराख का नाम लिया जाता है उनके तनकीदी मजमीन का मजमुवा, अंदाजे और उनकी किताब उर्दू की इश्किया शायरी बहुत एहमियत रखती है शायरी में फिराख की गजल और उनकी रुबाई का अंदाज सबसे अलग है उन्होंने रुबाई की सिन्फ को हिंदुस्तानी सकाफत का तर्जमान बना दिया पेश है फिराख गोरखपुरी की एक रुबाई एक हलके जन्जीर तो जन्जीर नहीं एक नुक्ते तस्वीर तो तस्वीर नहीं तकदीर तो कौमों की हुआ करती है एक शख्स की किस्मत कोई तकदीर नहीं फिराख गोरखपुरी मश्क लबजो मानी हलका घेरा दाइरा गोर करने की बात इस रुबाई में शायर फर्द के बदले कौम की तकदीर बनाने की बात कर रहा है और कौम की तकदीर उसी वक्त बन सकती है जब सब लोग मिल कर कोशिश करें मश्क सवालों के जवाब लिखिए इस रुबाई की रुश्नी में जवाब दीजिए इस रुबाई में तकदीर और किसमत दो हंपनी अलफाज इस्तेमाल हुए हैं उन्हें मतरादिफ अलफाज कहते हैं इसी तरह पांच हंपनी अलफाज लखिए कर दो दो नूचे कर दो दो दो